आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की वोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ हमसे पूछा गया question में कि given options में से कौन सा एक limbless amphibian है तो सबसे पहले हम देखें amphibians क्या होते हैं यह हमारे animal kingdom में caudata phylum के अंदर आजाते हैं और caudata phylum को हमने further divide किया हुआ है एक sub phylum होता है vertebrata इसमें क्या होता है हमें पता है कि जो caudata है उसके अंदर हमने ऐसे animals को place किया है जिनकी body में एक rod like structure होता है notocord नाम का तो जो vertebrate होते हैं इनमें जो यह notocord है यह हमें embryonal stage पे देखने को मिलेगी लेकिन adult में यह vertebral column में बदल चुकी होती है तो amphibian हमारे vertebrata subphylum के अंदर आने वाली एक class है और amphibian हम इने क्यों बोलते हैं क्योंकि हम कहते हैं कि यह dual life जीते हैं amphi मतलब dual और bio मतलब life तो ऐसा इसी लिए कहते हैं क्योंकि यह terrestrial तो होते ही है land पर तो रही सकते हैं लेकिन इसके अलावा अपनी life का एक बड़ा हिस्सा यह aquatic habitat में भी बिताते हैं यानि पानी के अंदर भी बिताते हैं तो यहाँ पर हमसे यही पूछा गया है कि इनमें से limbless amphibian कौन सा है limbless जो amphibian होते हैं यानि उनके हाथ पाउं नहीं होंगे limbs हमें नहीं मिलेंगे उनमें उनको हमें A.Poda नाम के ग्रुप में प्लेस किया हुआ है तो आईए अपने options को देखते हैं पहला option हमें दिया है A.Poda अब यह असल में हमारे एक large marine reptiles का ग्रुप था जिसको हमने यह नाम दिया हुआ था और अब यह जो है extinct हो गया है यह हमें नहीं मिलते हैं तो पहली बात तो यह amphibian नहीं है reptile में आते हैं और दूसरी बात extinct हो गया है तो यह हमारा correct answer नहीं होगा फिर हमें buffo दिया हुआ है buffo जो होता है यह हमारा zoological name होता है toad के लिए और toad की body हमें अच्छे से पता है कि mainly दो parts में divisible होती है इसका head और trunk जिसमें से neck और जो tail का region है वो absent होगा लेकिन 4 limbs इसके पास present होते है strong hind limbs और swimming के लिए इसके 4 limbs भी होते हैं तो इसलिए यह limbless नहीं होता इसके बाद जो snake है वो limbless तो होता है लेकिन वो reptiles में आ जाते हैं और हमसे यहाँ पर amphibian का पूछा है तो हमारा correct answer एक्तियोपिस हो जाएगा हमें जो last option दिया हुआ है यह आते तो amphibians की class के अंदर है लेकिन इनके पास limbs present नहीं होती है और इसलिए अगर यह large होते हैं तो snake जैसा appearance देते हैं और अगर छोटे होते हैं तो हमारा correct answer यहाँ पर यह हो जाएगा out of the following, the limbless amphibian is option D, Icthyopis Classics to 12 से लेके meet IIT जेही means और advanced के लेवल तास मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलूट के लेडाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट 84444 पर